हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक छोटे से प्लांट्स को किस तरह से हम bonsai में तब्दील करेंगे। और ये मेरा एक जामुन का प्लांट है, करीब चार साल पुराना। एक पुरानी टूटी सी बाल्टी में ये लगा हुआ था और ये अपने आप ही उगाया था, तो फिर मैंने उखाड़ा नहीं क्योंकि जामुन के पत्ते बहुत हेल्दी होते हैं। फ्रूट्स तो इसके महीने दो महीने के लिए आते हैं पूरे साल में, लेकिन इसकी लीव्स जो होती हैं आप पूरे साल खा सकते हैं। तो आज मैं इसी को ट्रांसफ़र भी करूँगी और थोड़ा सा इसे लुक दूँगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, काफ़ी बड़ा हो गया है। लेकिन इसकी जो स्टेम है वो काफ़ी हेल्दी है, बड़ी है, तो इसे बड़े आसानी से हम bonsai का लुक दे सकते हैं। जामुन पे फ्रूट्स तो काफ़ी टाइम बाद आते हैं, करीब आठ नौ साल लग जाते हैं, लेकिन इसकी पत्तियां खाने के लिए बहुत अच्छी होती हैं और जिन्हें डायबिटीज़ है या और कोई वैसी प्रॉब्लम है तो उनके लिए तो ये एकदम अमृत के समान है। तो जो इसकी एक्स्ट्रा बढ़ी हुई ब्रांचेज़ हैं उन्हें मैं काट दूंगी। और ये मैंने एक बड़ा शार्प प्रूनर लिया है। तो bonsai में हमेशा जो यूज किए जाते हैं इस तरीके के टूल्स होने चाहिए जो एकदम शार्प हों, जिससे ब्रांचेज डैमेज ना हों। और bonsai के लिए स्पेशल प्रूनर ज़रूर रखना चाहिए, मेरा सभी को सजेशन है। और अगर आपने लिया भी है प्रूनर तो उससे किसी और चीज़ में यूज ना करें, सिर्फ bonsai के लिए रखें, क्योंकि इसकी धार जो होती है, शार्पनेस कुछ कम हो जाती है जितना ज़्यादा यूज़ करेंगे। ये ब्रांचेज इसकी काफ़ी नीचे से बढ़ गई थी, तो मैं इन्हें नीचे से कट करके कुछ ऐसी शेप में लाऊंगी जैसे बड़ा पेड़ होता है। और इसमें कुछ ब्रांचेज बड़ी अच्छी तरह से बढ़ी हैं, एक बीच में छोड़ दी है और तीन मैंने आसपास छोड़ी हैं। अब बात बारी है इनकी रूट्स की, तो रूट्स इसकी बिल्कुल ब्लॉक हो चुकी हैं और काफ़ी टाइम से इसकी मिट्टी नहीं बदली गई, ध्यान भी नहीं गया इस प्लांट की तरफ, तो इसकी मिट्टी एकदम ख़राब हो चुकी है। तो मैं कोशिश करूँगी ज़्यादा से ज़्यादा इसकी मिट्टी निकल जाए और जिससे मैं इसमें नई मिट्टी अच्छे से फर्टिलाइज़र लगा सकूं। और मैं इसे ट्रे में भी लगाने वाली थी, बट ट्रे में मुझे लगा कि ये इतनी अच्छी ग्रोथ नहीं कर पाएगा। और ये भी होता है कि जब bonsai अंडर प्रोसेस होती है तो उसे ट्रे में शिफ्ट करने की जल्दबाजी ना करें, क्योंकि ट्रे में लगाने के बाद फिर उसकी ग्रोथ अच्छी नहीं हो पाती उतनी। और ये मैं कट कर रही हूँ इसकी जो एक्स्ट्रा रूट्स हैं। लेकिन bonsai में हमेशा आप ये ध्यान रखें, जो इसकी मेन रूट हो उसको बिल्कुल भी टच नहीं आपने करना है। मेन रूट की पहचान ये होती है कि वो काफ़ी बड़ी होती है, मोटी होती है, और ये जितनी भी रूट्स हैं ये पतली पतली हैं, तो आप हम इन्हें कट कर देंगे, ये दोबारा से नई बन जाएंगी। रूट बॉन्ड हो गई हैं तो इन्हें काटना बहुत ज़रूरी है।
इससे प्लांट की ग्रोथ रुक जाएगी और ये काफ़ी दिनों से ऐसे ही है। तो मैं इसकी जैसे ही करूँगी ये प्रूनिंग, बहुत जल्दी ग्रोथ करेगा। उसके बाद मैं आपको इसकी अपडेट्स भी दूँगी। और ये देखिए, जब <laughs> काम नहीं बना तो मैंने इस तरीके से पानी से धो के इसकी मिट्टी को निकाला, क्योंकि इसकी मिट्टी बहुत बुरी तरीके से चिपक गई थी रूट्स में। तो ये भी एक अच्छा आइडिया है, मोस्टली मैं अपने प्लांट्स में यूज़ करती हूँ। और अब हम इसे लगाएंगे एक छोटे पॉट में। तो एक बड़ा गमला था, वो टूट गया, प्लास्टिक का गमला, तो उसका नीचे का पार्ट मैंने निकाल लिया था। तो अब उसी में मैं इसे लगा देती हूँ और धीरे-धीरे हम इसे ट्रे में शिफ्ट करेंगे। और अभी गर्मी का मौसम है तो ज़्यादा रिस्क भी नहीं ले सकते, बरसात में तो शिफ्ट आराम से हो जाएगा ये ट्रे में, तब तक प्लांट भी थोड़ा अच्छी ग्रोथ कर लेगा। तो ये कुछ टेढ़ा भी था प्लांट और एक साइड में बढ़ा था, तो इसे मैं बीच में लाने की कोशिश करूँगी और सीधा भी हो जाए ये। काफ़ी अच्छी इसकी स्टेम बनी है, इसीलिए मे-, मेरे माइंड में आइडिया आया कि इसे bonsai में करती हूँ तब्दील। और सैंड में, अ, इसकी जो सॉइल मैंने बनाई है, नॉर्मल गार्डन सॉइल, थोड़ा सा मैंने कंपोस्ट ज़्यादा रखा है क्योंकि इसे काफ़ी दिन से कंपोस्ट बिल्कुल भी नहीं मिला। तो जो गोबर की खाद होती है मैंने उसको ज़्यादा रखा है इसमें, और थोड़ी सी सैंड भी रखी है टेन परसेंट। और इस तरह से अभी मैंने इसका bonsai मिक्स नहीं बनाया है, क्योंकि bonsai मिक्स तभी फ़ायदा करता है जब हम इसे, अ, bonsai ट्रे में शिफ्ट कर रहे हैं या फिर हमें इस प्लांट की और ज़्यादा ग्रोथ नहीं करवानी है। और इस तरह से लगा के बस पानी का चार पाँच दिन ध्यान रखूँगी और शेड वाले एरिया में ज़रूर रखना चाहिए इस तरह का प्लांट, नहीं तो स्ट्रेस में आ जाता है। और मेरा वीडियो कैसा लगा आपको बताइएगा ज़रूर, कमेंट्स करके बताइए कि आपको किस तरह की bonsai पसंद है, क्योंकि मेरे पास जेड की प्लांट की बहुत सारी bonsai हैं, कभी शेयर करूंगी आपके साथ। और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मैं फिर आऊँगी आपके लिए एक नई सी जानकारी लेकर। Thank you.